Om Shanti. My India healthy India के अंतर्गत स्वास्थ्य परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। हम पिछले एपिसोड की ही बात करेंगे जो हमने जाना मेंसेस प्रॉब्लम क्या होती है, उसके कारण क्या होते हैं, उसके लक्षण क्या होते हैं और बहुत ज़रूरी है उसके लिए जागरूकता क्या है। ये कुछ कुछ बातें आपने जानी, कारण जाने, समस्याएं जानी और मुख्य बात ये कि अब हमें हमारी जो झिझक है इसको छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ये नॉर्मल है और हर एक महिला के साथ ये स्टेज आती है और उसको इससे पार होना ही पड़ता है। ये सारी चीज़ें हम आज फिर से जानेंगे और हमारे बीच में फिर से उपस्थित हैं इस स्वस्थ परिचर्चा में Dr. Pushpa Pandey ji. Dr. Pushpa Pandey ji, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार, ओम शांति।
आ, Dr. Pushpa Pandey ji, जो हमने पिछले एपिसोड में मेंसेस की जो प्रॉब्लम जानी उससे दर्शकों को बहुत लाभ मिला और आ, उससे वो उससे निदान भी पा रहे हैं, सचेत भी हो रहे हैं और जागरूक भी धीरे-धीरे होते जा रहे हैं और इससे पता चलता है कि उनके बहुत सारे प्रश्न हमारे बीच में आ रहे हैं।
अच्छा, जी जी जी।
तो उन्होंने एक प्रश्न हमारे बीच में आया जो कल हमने एपिसोड जाना मेंसेस के बारे में, कि जब मेंसेस के दौरान जब दर्द उठता है, है ना, जो आपने बताया था कि कल पेट में थोड़ा-थोड़ा दर्द ऐसे होता है, लेकिन कई बार पूरी बॉडी में जैसे दर्द होता है, तो उसमें क्या करना चाहिए, उसके कारण क्या होते हैं?
कई लोगों को तो काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है और इसको प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम भी कहा जाता है, क्योंकि हार्मोनल चेंजेस आते हैं और चूँकि प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन रिलीज़ होता है उसमें कि वाटर रिटेनिंग पावर होती है, तो थोड़ा बहुत सूजन आ जाती है, शरीर में सूजन आ जाती है, सिर दर्द होने लगता है, ब्रेस्ट ब्लोटिंग, जिसको बहुत ज़्यादा, किसी किसी को तो इतना ज़्यादा दर्द होता है कि वो टच भी नहीं कर पाते हैं, इतना दर्द होता है, वॉमिटिंग होने लगती है, बहुत तकलीफ होने लगती है।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म। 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 जी। जी, जी। जी, जी। जी। पूरी बॉडी में पेन, हाथ में, जी। जी।
तो ये कुछ तो ऐसे कहा जाता है कि न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी के कारण है, हम्म, ऐसे इसकी थ्योरी अभी एग्जैक्ट पता नहीं चली है कि किस कारण से होता है।
जी। जी।
तो ये हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण भी होता है और न्यूट्रिशन का भी एक कारण ऐसे माना जाता है।
जी।
तो थोड़ा अगर डाइट में चेंज किया जाए और अगर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है तो फिर उसमें भी हम एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन का जो पिल्स होता है वो हम उसको देते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। जी। दे सकते हैं। जी। हाँ, एक और सवाल हमें दर्शकों की तरफ से मिला है कि जब मेंसेस आते हैं, स्टार्ट होते हैं, तो उस समय उनको बहुत कमजोरी लगती है और जैसे आपने कहा वॉमिटिंग, तो उसकी भी उनको प्रॉब्लम है, तो उनके लिए आप क्या सलाह दे सकते हैं?
अब वॉमिटिंग ये तो चूँकि ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम वो स्टिमुलेट हो जाता है उसके कारण, तो उस समय यही है कि रेस्ट करें।
जी जी। जी।
और कमजोरी तकलीफ होती है तो अगर एक दिन रेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि आप देखो कि अगर आप ट्रैवल करते हो तो वैसे भी ब्लीडिंग प्रॉब्लम थोड़ी सी स्टार्ट हो जाती है, रेस्ट करना थोड़ा ज़रूरी है।
कमजोरी आधा चक्कर आते हैं। जी। हम्म। रेस्ट करना बहुत ज़रूरी, महिलाएं सबका ध्यान देती हैं और अपना ध्यान नहीं दे पाती हैं।
हाँ, तो पुराने ज़माने में क्या होता था कि जब किसी को मेंसेस आता था तो क्या करते थे कि पाँच दिन उनको अलग रखते थे।
जी। जी।
वो तो एक टैबूस था कि आपको छूना नहीं है, ये नहीं करना है, this is physiological, और उसमें ऐसा कोई छुआछूत की कोई बात ही नहीं है ये तो।
अच्छा। जी।
लेकिन जो ये प्रथा थी उसके पीछे भी कुछ अर्थ, रिचुअल था कुछ, क्योंकि पाँच दिन वो कम से कम रेस्ट कर लेते थे, अलग से बैठते थे, और नहीं तो पाँच दिन वो महिलाएं वैसे ही काम करती रहती, काम करती रहती तो वो दर्द बढ़ जाता है।
जी जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। बढ़ जाता है।
तो थोड़ा अगर रेस्ट करेंगे, वैसे भी देखो कि अगर दर्द होता है आप रेस्ट कर लो तो यूट्रस जो स्टिमुलेट होता है, बहुत ज़्यादा कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, वो कम हो जाता है, तो उससे भी थोड़ा आराम मिलता है।
हम्म हम्म। जी। आ, जैसे हम बात करें कि जो मेंसेस प्रॉब्लम होते हैं तो क्या ये अलग-अलग एज में होते हैं? टीन एज में इसकी क्या परेशानी हो सकती है?
हाँ, टीन एज में एक तो इर्रेगुलर साइकिल होती है, हम्म, जैसे जब शुरू होता है मेंसेस मीनार्की, और उसके बाद से दो साल तक ये इर्रेगुलर हो सकता है।
हम्म। जी। जी। हम्म हम्म। हम्म।
और ये भी परेशानी हो सकती है, जैसे बताया कि मान लो सत्रह अठारह साल तक आए ही ना, तो उसको हम कहते हैं प्राइमरी एमिनोरिया।
जी।
एमिनोरिया मतलब कि मेंसेस का ना होना, तो जिसको एक भी बार मेंसेस आया ही नहीं तो प्राइमरी एमिनोरिया कहलाता है।
जी।
और दो साल तक अगर इर्रेगुलर थोड़ा-थोड़ा है तो वो जैसे कि हाइपोथैलेमो पिट्यूटरी जो एक्सिस है वो डेवलप होता रहता है, और डेवलप होने के कारण उस समय प्रॉब्लम होती है।
जी जी। जी। जी जी।
तो माँ-बाप को भी हम लोग समझाते हैं, उस बच्चे को भी समझाते हैं कि कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म
हाँ, अगर बहुत ज़्यादा आपको ब्लीडिंग हो रही है तो भी उस समय हम उसको हार्मोन नहीं देते हैं, क्योंकि उस समय ग्रोथ होती रहती है।
हम्म हम्म। जी।
अगर हार्मोन देते हैं तो उसकी हाइट में भी इफेक्ट पड़ जाता है।
जी।
तो कभी-कभी विटामिन डी डेफिशिएंसी से होता है, तो सिर्फ विटामिन डी हम उसको टैबलेट देते हैं।
जी।
और उस एज में पीसीओएस की प्रॉब्लम होती है, PCOS polycystic ovarian syndrome, ये जो होता है ओवरीज जो होती हैं वो दोनों थोड़ी सी बढ़ जाती हैं, उसमें सिस्ट टाइप के हो जाते हैं, मल्टीपल छोटे छोटे पॉलीसिस्टिक का अर्थ ही आप समझे, मल्टीपल छोटे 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 सिस्ट मणि के जैसे हो जाते हैं, मणि के जैसे एक उसमें हो जाते हैं, और उससे फिर हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, तो उसके कारण होता है।
PCOS. जी। हम्म। अच्छा। जी।
तो ये इसको लाइफस्टाइल डिजीज कहा जाता है।
जी।
तीसरी बात जैसे कहा कि एंडोमेट्रियोसिस, एंडोमेट्रियोसिस जो होता है ना, एंडोमेट्रियोसिस के कारण भी ये मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी हो सकती है और दर्द होता है।
जी। हम्म हम्म। जी।
फिर कभी-कभी इन्फेक्शन उस एज में भी हो जाता है, तो उस एज के कारण भी उसको इरेगुलर मेंसेस हो सकते हैं।
जी जी।
तो ये तो खास इस एज में। और स्ट्रेस एक बहुत बड़ा कारण है इस एज में।
कारण है। हम्म हम्म।
जब बोर्ड का एग्ज़ाम देते रहते हैं, जैसे कि एट्थ से टेंथ तक जब ये आता है ना, टेंथ का खास हमारे पास जो बच्चे हमने देखा कि टेंथ क्लास के बच्चे ज़्यादा आते हैं, क्योंकि वो पहली बार वो एग्ज़ाम देते हैं बोर्ड का, तो उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
स्ट्रेस के कारण एक तो न्यूट्रिशन भी प्रॉपर नहीं रहता, और न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं रहता है तो धीरे-धीरे मेंसेस कम हो जाता है, बंद हो जाता है और एमिनोरिया हो जाता है।
जी।
तो इसको हम सेकेंडरी एमिनोरिया बोलते हैं।
जी।
सेकेंडरी एमिनोरिया अर्थात कि एक बार मेंसेस स्टार्ट हुआ लेकिन किसी भी कारण से आपका दोबारा बंद हो रहा है, छः महीने तक या एक साल तक ऐसे आपको आना ही बंद हो गया, तो ये सेकेंडरी डिसमेनोरिया, ये सेकेंडरी एमिनोरिया कहलाता है।
जी। जी। हम्म हम्म।
और उस समय फिर हम उनको इन्वेस्टिगेट करते हैं, उनको जांच करते हैं, क्योंकि हमारे भारत देश में टीबी भी बहुत कॉमन है।
हम्म। अच्छा।
तो एक टीबी भी कारण होता है जिससे टीबी के कारण भी मेंसेस बंद हो जाता है, एमिनोरिया हो जाता है।
अच्छा।
तो कई पेशेंट्स तो टीबी,
तो आजकल टीबी भी नॉर्मल हो गई, हर किसी को छोटी छोटी एज में होने लगी है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो कई ऐसे मरीज हमारे पास आते हैं जिनको मेंसेस हुआ ही नहीं है, या फिर एक बार मेंसेस हुआ और बंद हो गया।
हम्म। अच्छा। जी जी।
फिर हमने जब उनकी पूरी जांच कराई, क्योंकि हमको डाउट हुआ कि क्योंकि दुबले पतले हो गया, या ऐसा कोई ज़रूरी भी नहीं है कि दुबले पतले हो भी, क्योंकि जो जेनाइटल ट्यूबरकुलोसिस होता है उसमें पर्सन हेल्दी रहता है, मतलब फीमेल हेल्दी रहती है, लेकिन टीबी के कारण भी ये प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म हम्म। जी जी। हाँ जी।
तो ये एडोलेसेंट एज में भी हो सकती है और बाकी बाद में तो हो सकती है।
जी। जी।
तो ये एडोलेसेंट एज की तो ये प्रॉब्लम है ही। और फिर जो दूसरी जो होती है मिडिल एज, जिसको कहते हैं कि रिप्रोडक्टिव एज, तो रिप्रोडक्टिव एज में भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं।
हम्म हम्म। जी। जी जी। हम्म।
इस एज में भी एमिनोरिया हो सकता है।
जी।
और जो एडोलेसेंट एज की एक बात और मुझे अभी समझ आ रही है, याद आ रही है, कि उस समय ही डायग्नोस होता है कि आपके अंदर कंजेनाइटल एनोमली है।
हम्म। जी।
कंजेनाइटल एनोमली मतलब रिप्रोडक्टिव सिस्टम में कुछ एबनॉर्मलिटी अगर है तो उस समय ही ये डायग्नोस होता है। तो उस समय भी एडोलेसेंट एज वाले ऐसे पर्सन आते हैं, मतलब ऐसे लड़कियां आती हैं।
आते हैं। हाँ जी।
फिर अब मिडिल एज की हम बात करें।
नहीं, जैसे कि आपने किशोरियों की बात की, टीन एज की, तो उस समय किशोरियाँ बहुत छोटी-छोटी होती हैं, तो उस समय विशेष माता-पिता को उनको क्या जानकारी देनी चाहिए या फिर विशेष मम्मियों को बच्चियों को क्या जानकारी देनी चाहिए?
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ, मेंस्ट्रुअल हाइजीन के बारे में ये बहुत ही आपने सही बात कही।
जी। जी।
आजकल ये मुहिम भी चला है,
हम्म।
ग्रीन the red, मतलब कि
जी।
हाइजीन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
साफ सफाई।
साफ सफाई, किस तरह के पैड्स लेना चाहिए ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गया है, क्योंकि अभी तक जो सैनिटरी पैड्स लिए जाते थे उससे एनवायरनमेंट में बहुत नुकसान हुआ, क्योंकि लोग कहीं भी उसको फेंक देते थे, कभी टॉयलेट में भी फेंक देते, कभी नालियों में ऐसे फेंक देते थे, तो सारे ब्लॉकेजेस होने लगे।
जी। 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 फेंक देते थे। हम्म हम्म।
तो इतना ज़्यादा कि चोकिंग हो गया। तो जब बरसात में पानी बरसता है तो पानी बरसने के कारण चूंकि नालियाँ सारी ब्लॉक हो जाती हैं तो पूरे पूरे शहर में पानी भर जाता, और उसका कारण ये देखा कि ये पैड है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी।
तो इसीलिए आज एक ऐसी जानकारी सबको देना बहुत आवश्यक है कि अब वो जो पुराने पैड्स हैं उनको यूज़ ना करें, जो वॉशेबल पैड्स हैं उनको यूज़ करें, जो कि कॉटन के बने हुए होते हैं।
हम्म हम्म।
और बहुत अच्छे अच्छे अब आजकल कॉटन के पैड्स मार्केट में आने लगे हैं।
जी।
और जो पुराने जो पैड्स होते थे उसमें केमिकल्स भी रहता था, और केमिकल्स बहुत ज़्यादा नुकसान करता था, या तो किसी को एलर्जी हो जाती थी या किसी को इन्फेक्शन हो जाता था।
जी। जी जी। हम्म हम्म। जी जी। इन्फेक्शन हो जाता था।
और कई लोग क्या करते थे कि जो स्वीपर्स वगैरह हैं ना, तो वो उस क्यों कहीं पड़े रहते हैं तो उसको उठा कर ले जाते थे और उसको रीयूज़ करते थे।
अच्छा।
इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा उसका नुकसान होता था। तो इसलिए उन पैड्स को यूज़ ना करके कॉटन पैड्स यूज़ करना चाहिए जो वॉशेबल होते हैं।
जी।
और सफाई ज़रूर रखनी चाहिए कि तीन चार बार आप चेंज करूँ तो बहुत अच्छा, क्योंकि ग्रामीण की महिलाओं को खास, तो आजकल तो ये सारे स्कूलों में भी ये जानकारी दी जाने लगी है और ग्रामीण महिलाओं के पास भी जाने लगा है, और ये गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा इसमें प्रयास किया जा रहा है।
ग्रामीण की महिलाओं को विशेष रूप से। जी। जी। गवर्नमेंट की तरफ से भी बहुत सहयोग है। जी जी।
इवन जो पैड्स हैं वो उनको बांटे भी जा रहे हैं कि आप सफाई रखो, नहीं तो उसके कारण इन्फेक्शन होता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, और यहाँ तक कि जो जेनिटल ट्रैक्ट इन्फेक्शन उससे ही होता है।
जी। जी।
और जेनिटल ट्रैक्ट इन्फेक्शन से प्रॉब्लम क्या होता है कि ट्यूब भी ब्लॉक हो जाती है।
जी। जी।
जब ट्यूब ब्लॉक हो जाती है तो फ्यूचर में फिर बच्चे ना होने की ये प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए हाइजीन बहुत ज़रूरी है, पैड्स के बारे में जानकारी बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स को ही नहीं मालूम था, ये तो अभी सारे लोगों को ये जानकारी दी जा रही है।
जी।
तो सभी पेरेंट्स जो सुन रहे हैं और जिनको अभी मेंसेस होता है या बच्चों को जैसे आ, होता है, तो आप उनको ज़रूर मेंस्ट्रुअल हाइजीन के बारे में ज़रूर बताएं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी।
और ये पैड्स अगर चेंज कर सकें तो बहुत अच्छा, कॉटन पैड्स अगर लें तो बहुत अच्छा। और आजकल मेंस्ट्रुअल कप भी आया है।
जी।
मेंस्ट्रुअल कप जो होता है मैरिड लेडीज़ तो बहुत अच्छे से यूज़ कर सकती हैं, लेकिन अनमैरिड को थोड़ा सा एडोलेसेंट 16 से कम में तो नहीं हम उनको सलाह देते हैं, लेकिन उसके बाद यूज़ कर सकती हैं क्योंकि बहुत फ्लेक्सिबल कप होता है ये, और इसको यूज़ किया जा सकता है।
जी। हम्म।
इसमें ब्लड भर जाता है और फिर उसको बाहर आप फेंक सकते हो।
जी।
तो इसमें डिस्पोजेबल का भी ऐसा कुछ बात नहीं रहता है, वो कप अच्छा चलता है।
और तो ये बात बहुत ज़रूरी है।
तो इसमें साफ साफ सफाई का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है और गवर्नमेंट का भी बहुत प्रयास है और बस ज़रूरत है आपके प्रयास की। अगर हम साफ सफाई रखेंगे तो अपने आप को भी स्वस्थ रखेंगे, समाज को और संसार को भी स्वस्थ बना पाएंगे। डॉक्टर जी, जैसे आपने बताया किशोरियों के बारे में, साफ सफाई के बारे में बातें हुई, लेकिन उस समय जो किशोरियाँ होती हैं उनकी एज छोटी होने के कारण मानसिक प्रभाव भी पड़ता है, क्योंकि पहले वो इस चीज़ के बारे में नॉलेज ही नहीं होती कि मेंसेस प्रॉब्लम क्या होती है, मेंसेस क्या है। तो माँ विशेष मम्मियों को इसकी जानकारी देनी चाहिए, क्योंकि उस समय किशोरियाँ कई बार चिड़चिड़ी हो जाती हैं या वो अपने आप को सबसे अलग समझने लगती हैं, तो उस समय उनको क्या जानकारी देनी चाहिए?
उनको वही साइकोलॉजिकल सपोर्ट करना चाहिए कि ये सब नॉर्मल होता है।
जी। नॉर्मल होता हर एक के साथ।
अगर दर्द डिसमेनोरिया में भी देखा गया, अगर उनको घर का साइकोलॉजिकल सपोर्ट मिलता है तो दर्द कम होता है।
जी। जी।
और अगर उस समय डाइट का ध्यान रखा जाए, डाइट का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
बैलेंस डाइट अगर देते हैं, ये पेरेंट्स को ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि बच्चे तो भोजन लेते नहीं हैं।
हम्म। लेते नहीं।
बच्चे तो अगर उनको तो फास्ट फूड ही पसंद आता है, क्योंकि मम्मियों को पहले फास्ट फूड पसंद आता था।
जी।
और ये भी देखा गया है कि गर्भ के समय से ही बच्चों को टेस्ट लग जाता है।
हम्म हम्म।
तो प्रेगनेंसी के समय माँ लोग अगर फास्ट फूड लेती हैं तो वही जो फूड होता है वो बच्चे को भी जाता है और उसका टेस्ट लग जाता है। ड्यूरिंग लैक्टेशन भी अगर मदर फास्ट फूड लेती है तो उसका टेस्ट लग जाता है। तो एडोलेसेंट एज में भी फास्ट फूड ही पसंद आता है। फिर रसगुल्ला भी पसंद आएगा, फिर समोसा भी पसंद आएगा, ये सब ज़्यादा लेते हैं और उसके कारण मोटापा भी बढ़ता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो मम्मियों को चाहिए कि उसको हेल्दी डाइट के बारे में भी बताएं कि क्या-क्या फ़ायदा होता है, खुद भी खाएं और बच्चे को भी खिलाएं। तो हेल्दी डाइट में क्या आता है?
बच्चे को भी खिला।
हेल्दी डाइट में फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, है ना, फ्रूट्स किसी भी तरह का दे सकते हैं, सब हेल्दी होता है।
जी। हम्म हम्म।
और सीजनल फ्रूट देना चाहिए।
हम्म हम्म।
ऐसा नहीं कि वो बहुत दिनों से फ्रिज में रखा हुआ है या जो सबसे महंगा मिल रहा है।
हम्म।
वो कई लोग के वो होता है कि हम बच्चे को बहुत अच्छा खिलाएं तो जो सबसे महंगा मिलेगा, क्योंकि अगर सीजनल नहीं है तो वो तो महंगा मिलेगा, हाँ, और स्टोर रहता है।
जी, आजकल केमिकल्स वाले, हाँ।
तो स्टोर्ड फूड ना देकर, स्टोर्ड फ्रूट ना देकर जो कि सीजनल फ्रूट्स होते हैं वो देना चाहिए।
जी। हाँ, सीजन वाले। जी जी।
तो वो बहुत फ़ायदा करता है, उसमें कि विटामिन्स रहते हैं सब, और प्रॉपर उनको ये तेल घी ये तो अवॉइड ही करें, है ना।
मसाला, जी।
शुगर, शुगर भी अवॉइड करना चाहिए, शुगर भी बहुत नुकसान करता है।
जी जी। जी।
तो बैलेंस डाइट लेना चाहिए। और इस समय जो एज होती है वो ग्रोइंग एज होती है, प्रोटीन की भी आवश्यकता होती है, तो सोयाबीन है, दाल है, इन सब में प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है, ये देना चाहिए।
जी। जी। माँ लोग विशेष कोशिश करें कि बहुत अच्छा टेस्टी भोजन बनाएं ताकि उसको बच्चे हेल्दी भी होना चाहिए, हाँ।
हाँ, लेकिन टेस्टी के साथ हेल्दी भी होना चाहिए। टेस्टी, लेकिन हमारे देश में क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा पका देते हैं तो उसके जो विटामिन्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, तो वो भी ऐसा नहीं करना चाहिए।
जी। हाँ। हाँ, जैसे बच्चे आजकल पसंद नहीं करते, आपने कहा ना कि फास्ट फूड पसंद करते, तो उसको कुछ ऐसा हेल्दी और थोड़ा उसको सीख लें।
हाँ हाँ, हेल्दी हेल्दी रेसिपी सीख लें तो बहुत अच्छा, खुद को भी फायदा है और बच्चों को तो फायदा है ही, है ना।
हाँ। जी जी।
बिल्कुल।
आ, ये तो हुई टीन एज की बात है कि मेंसेस प्रॉब्लम क्या-क्या हो सकते हैं, तो मिडिल एज में भी मेंसेस के क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं, परेशानियां हो सकती हैं?
बिल्कुल, रिप्रोडक्टिव एज इसको कहते हैं हम, जो कि बीस साल से, क्योंकि नाइनटीन तक तो टीन एज हो गई और फिर उसके बाद बीस साल से बीस साल से प्रारंभ होता है।
हम्म। जी। जी। जी।
तो इस समय मैरिड भी रहती हैं लोग, तो अब मैरिड के बाद प्रेगनेंसी की भी प्रॉब्लम चालू हो जाती है।
हम्म, हम्म। जी।
तो कभी अर्ली प्रेगनेंसी हुई, एबॉर्शन हो जाता है, तो वो भी एक ब्लीडिंग प्रॉब्लम ही कहलाएगी।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
फिर दूसरा एक एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहलाता है।
जी।
एक्टोपिक एक्टोपिक प्रेगनेंसी एक्टोपिक प्रेगनेंसी अर्थात जैसे जो प्रेगनेंसी होती है वो तो यूट्रस की कैविटी में रहती है।
ये एक्टोपिक प्रेगनेंसी क्या इसको? जी। जी।
ये जो नॉर्मल प्रेगनेंसी यहाँ पर होती है ना, यहाँ पर ये कैविटी में रहती है, गर्भाशय जिसको कहा जाता है।
जी। जी, जी।
लेकिन यही प्रेगनेंसी अगर नली में चली गई, नली में चली गई तो इसको एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहा जाता।
जी। हम्म, हम्म।
ये बहुत खतरनाक होती है, इसमें नलिका फट जाती है और नलिका फट जाती है और इमरजेंसी में ऑपरेशन करना पड़ता है।
अच्छा।
तो इसमें भी आ, महिला को बहुत दर्द होता है, दर्द ज़्यादा होता है और ब्लीडिंग थोड़ी सी कम होती है।
कम होती है।
और अगर मान लो एबॉर्शन है तो यहाँ पर प्रेगनेंसी रहती है, गर्भ रहता है, उसमें ब्लीडिंग ज़्यादा होती है, दर्द इसके कंपैरिजन में कम होता है। तो ये तो प्रेगनेंसी के साथ की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
जी, तो इसमें क्या जानकारी देना चाहिए दर्शकों को कि ये प्रेगनेंसी जब होती है तो इसमें जो परेशानियां हों तो उसके लिए उनको क्या करना चाहिए?
उनके लिए परेशानियां, फिर दवाइयाँ तो आती हैं डॉक्टर, उससे यही है कि जैसे ही गर्भ ठहरे तो हमेशा डॉक्टर को रहे और मतलब रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए, चेकअप कराना चाहिए प्रॉपर, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म। पहले से सचेत रहना चाहिए।
तो ये तो प्रेगनेंसी से संबंधित परेशानियां हैं।
हम्म।
और उसके बाद जब जो नॉर्मल, जिसको हम गायनिक प्रॉब्लम कहते हैं, ये तो ऑब्स्टेट्रिक कहलाता है, है ना, जो कि प्रेगनेंसी से संबंधित है।
जी। जी, जी।
और ये जो गायनिक प्रॉब्लम होती है, गायनिक प्रॉब्लम जैसे पहले बताया, एमिनोरिया इस उम्र में भी हो सकता है। एमिनोरिया मतलब मेंसेस का ना होना, तो इस उम्र में भी हो सकता है।
जी।
तो इस उम्र में इसका भी कारण टीबी, टीबी एक बहुत बड़ा कारण है।
टीबी।
दूसरा जो होता है पीसीओएस, इस समय भी हो सकता है।
हम्म।
तीसरा जो होता है वो स्ट्रेस, स्ट्रेस जो एडोलेसेंट एज में था इसमें भी हो जाता है, क्योंकि जब मैरिज होती है तो वातावरण बदल जाता है, एक घर से दूसरे घर में महिला जब जाती है तो उसको बहुत स्ट्रेस होता है और स्ट्रेस के कारण भी उसको एमिनोरिया हो जाता है।
जी। बदल जाता है। हम्म, हम्म। जी, जी।
तो ये एमिनोरिया भी हो जाता है और इरेगुलर मेंसेस भी हो जाते हैं।
जी, जी।
और भी अनेक कारण होते हैं, जैसे मान लो इन्फेक्शन इस एज में भी बहुत कॉमन है, जिसको हम हाँ इन्फेक्शन एक तो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन जिसको हम कहते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन
जी। इन्फेक्शन किस किस कारण से हो सकता है? जी।
के कारण भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती हैं और उसमें वेजाइनल डिस्चार्ज भी ज़्यादा होता है।
हम्म। जी।
स्मेल, फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज के साथ भी ब्लीडिंग आती है, तो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड भी होती हैं और दूसरे भी इन्फेक्शन हो सकते हैं जो ज़रूरी नहीं है कि, लेकिन मोस्टली जो कॉमन है इस एज में वो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड ही इन्फेक्शन होता है।
हम्म। हम्म।
और फिर गठान भी हो जाती है कई जगह, तो जैसे गठान की हमने पहले भी चर्चा की थी कि फाइब्रॉइड हो सकता है, पॉलिप हो सकता है, विभिन्न प्रकार की गठानें ओवेरियन में हो सकता है।
जी।
तो अलग-अलग प्रॉब्लम में अलग-अलग टाइप की मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म।
मान लीजिए कभी-कभी ऐसा होता है कि चोट भी लग जाती है, तो चोट के कारण भी ऐसे ब्लीडिंग हो सकती है।
चोट लग जाती है, सकती है। आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, ये तो हुई मिडिल एज की बात, लेकिन जब पीरियड्स बंद होने का समय आता है, जो पहले बताया कि 40 से 45 वर्ष की उम्र में, जिसको हम मेनोपॉज कहते हैं, तो उस समय क्या स्थिति होती है, उस समय क्या करना चाहिए, क्या परेशानियां आ सकती हैं उसमें?
जी। हम्म हम्म। मेनोपॉज कहते हैं। हाँ। मेनोपॉज के समय भी वैसे तो हमने इसका एक अलग टॉपिक ही लिया है क्योंकि मेनोपॉज एज बहुत इंपॉर्टेंट है और आजकल उम्र बढ़ती जा रही है।
जी।
ये बहुत अच्छी बात है कि महिलाओं की थोड़ी सी उम्र अब बढ़ रही है, अ, क्योंकि दवाइयाँ आ गई हैं, मेडिकल साइंस आगे आ गया है।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
अ, तो पहले तो थोड़ी एज कम थी, अब एवरेज एज बढ़ गई है, तो मेनोपॉजल प्रॉब्लम भी बढ़ गई है।
हम्म।
तो मेनोपॉज जो होता है उसकी जो नॉर्मल एज होती है वो 45 होता है।
हम्म, हम्म।
मेनोपॉज मतलब माहवारी का बंद हो जाना, लेकिन वो पहले भी हो सकता है, 40 के बाद स्टार्ट हो जाता है और बाद में भी होता है।
जी। हम्म। जी।
लेकिन मेनोपॉज क्या दो तरह का होता है।
हम्म, हम्म।
मान लीजिए किसी महिला का यूट्रस निकाल दिया और उसकी ओवरीज भी निकाल दी, जैसे एंडोमेट्रियोसिस है, और एंडोमेट्रियोसिस में भी अगर मान लीजिए जब तक आप ओवरी नहीं निकालोगे तो वो हार्मोन तो रिलीज होगा, तो दर्द तो आपको होगा ही।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म।
तो अगर ओवरीज निकाल दी, यूट्रस निकाल दिया पूरा, तो उसको हम सर्जिकल मेनोपॉज कहते हैं।
हम्म। अच्छा, सर्जिकल मेनोपॉज।
अगर सर्जिकल मेनोपॉज मतलब ओवरीज नहीं निकलती हैं तब तो हार्मोन रिलीज होता है, लेकिन अगर ओवरीज मतलब अंडाशय जिससे हार्मोन निकलता है, तो अगर वो निकाल देते हैं तो एकदम एस्ट्रोजन हार्मोन कम हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो उसके कारण जो अवस्था होती है उसको हम सर्जिकल मेनोपॉज कहते हैं। ये तो 33-35 इयर्स में भी हो सकती है।
हम्म, हम्म।
अगर किसी ने मान लो ओवरी निकाल दी तो वो उसको प्रॉब्लम हो जाएगी और ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि हार्मोन के कारण हमारे सारी जो बॉडी है उसके सारे सिस्टम अच्छे से काम करते हैं।
जी।
तो इस समय और भी प्रॉब्लम होती हैं, जैसे मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम की बात आप कर रहे हो तो मेनोरेजिया मतलब ब्लीडिंग का बहुत ज़्यादा होना, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाती है, तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए।
होते। जी। होना। मेंसेस प्रॉब्लम, प्रॉब्लम के दौरान, समस्या के दौरान अगर ज़्यादा समस्या बढ़ जाती है तो क्या ट्रीटमेंट लेना चाहिए या क्या टेस्ट कराना चाहिए?
ट्रीट मेनोपॉज के समय कि मेंसेस के समय, मेंसेस के समय हर एज का अलग अलग होता है।
मेंसेस के समय। हम्म। हम्म।
एडोलेसेंट एज है, मिडिल एज है, मेनोपॉज एज है, तो हर एज की अलग अलग प्रॉब्लम्स होती हैं और उसके अनुसार हम इन्वेस्टिगेशन कराते हैं। लेकिन जो कुछ कॉमन इन्वेस्टिगेशन है, जैसे कि हीमोग्लोबिन सबसे पहले कराते हैं कि उस महिला का हीमोग्लोबिन तो कम नहीं हो गया है।
हम्म। हम्म।
जिसको
हीमोग्लोबिन फिर भी कितना होना चाहिए महिला के अंदर?
महिला के अंदर, नॉर्मल महिला के अंदर लगभग बारह तो होना ही चाहिए।
बारह। जी।
वैसे तो अलग अलग मत हैं कि तेरह चौदह कोई कहता, मतलब आई सी एम आर अलग कहता है, डब्ल्यू एच ओ अलग कहता है, अलग अलग उसके वो हैं, लेकिन बारह तो लगभग होना ही चाहिए।
हम्म हम्म। फिर भी नॉर्मल बारह। हम्म। होना चाहिए।
तो सबसे पहले सी बी सी करवाते हैं।
हम्म हम्म।
सी बी सी वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि उससे हमको ये पता चलता है कि आ, किस तरह से ब्लड की इसकी कमी हो रही है, उस उसे टेस्ट से हमको पता चल जाता है, है ना।
जी। जी। जी जी।
सीबीसी के बाद फिर आजकल जैसे हमने बताया थायराइड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, थायराइड प्रॉब्लम, तो वो भी एक कॉमन टेस्ट ही कह लो कि हम एडोलेसेंट में भी करवाते हैं, मिडिल में भी चांसेस होते हैं थोड़े कम होते हैं, बाद की एज में भी थायराइड ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और कभी-कभी शुरू में भी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो थायराइड टेस्ट भी कराया जाता है।
थायराइड। हम्म।
उसके बाद सोनोग्राफी कराया जाता है।
सोनोग्राफी।
सोनोग्राफी भी हम हर एज में कराते हैं, इसमें कम एज में भी कराते हैं, मिडिल में भी कराते हैं, मेनोपॉज में भी कराते हैं।
हम्म हम्म।
और अब बच्चियों का अंदर से तो चेकअप होता नहीं है, उनको सिर्फ हम सोनोग्राफी से पता लगा सकते हैं।
हम्म।
लेकिन जो मिडिल एज वाले होते हैं और जो बाद वाले होते हैं, वैसे अनमैरिड लोगों को कभी अंदर से हम लोग जांच नहीं करते हैं, लेकिन जब बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है तो फिर अंडर एनेस्थीसिया उनको जांच की जाती है कि ऐसा तो नहीं कि इसको कोई गठान है, जो क्योंकि कुछ गठानें ऐसी होती हैं जो कि सोनोग्राफी में नहीं आती हैं।
हम्म हम्म।
वो अगर सर्विक्स में, जो कि गर्भाशय का जो निचला हिस्सा होता है, उसमें दिखाई देता है तो अंदर से जांच पे पता चलता है।
हम्म हम्म।
तो फिर हम पेरेंट्स से परमिशन लेकर फिर उसके अंदर से जांच भी करते हैं और मेनोपॉज एज में भी तो जांच करते हैं। फिर एक टेस्ट होता है जिसको हम पैप स्मीयर टेस्ट कहते हैं।
हम्म हम्म।
तो पैप स्मीयर टेस्ट जो होता है वो आफ्टर थर्टी
जी।
आफ्टर थर्टी वो कराना चाहिए पैप स्मीयर टेस्ट।
जी जी। हाँ जी।
एक जो इन्फेक्शन होता है एच I V infection, वो एच I V infection वो तो हम यूजुअली इसलिए कराते हैं कैंसर प्रिवेंशन के लिए, क्योंकि आजकल कैंसर भी बहुत ज़्यादा हो गया है और मिडिल एज में, हाँ, इसका कारण जो मैरिड वुमेन्स को ही एच I V positive होता है, अनमैरिड को कोई आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि जो कार्सिनोमा सर्विक्स का जो कारण होता है मेनली सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होता है, तो उसमें आवश्यकता नहीं होती है।
अच्छा। जी। बढ़ गया है जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
अनमैरिड लोगों में ब्रेस्ट कैंसर की संभावना ज़्यादा होती है और मैरिड लोगों में कार्सिनोमा सर्विक्स भी ज़्यादा।
जी।
वैसे तो ब्रेस्ट कैंसर दोनों में हो सकता है, ऐसे कुछ नहीं है।
सोनोग्राफी करा सकते हैं।
हाँ, सोनोग्राफी करा कराते हैं, लेकिन पैप स्मीयर टेस्ट जो होता है वो आफ्टर थर्टी हम मिडिल एज में भी कराने लगते हैं और फोर्टी के बाद तो कराना ही चाहिए, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म। जी। ज़रूरी।
कुछ जो है टेस्ट ये बच्चों में नहीं कराते हैं, बच्चों में टेस्ट नहीं कराते।
जी। इसमें एक्सरसाइज का रोल है?
एक्सरसाइज का, हाँ बिल्कुल, एक्सरसाइज का तो बहुत ज़्यादा रोल है हमारी बॉडी के हर सिस्टम को फिट रखने में,
हम्म। जी।
क्योंकि एक्सरसाइज के द्वारा एंडोर्फिन रिलीज होता है जो कि हैप्पीनेस का हार्मोन माना जाता है, और उससे हमारा इमोशनल कंट्रोल भी रहता है।
हम्म हम्म। हम्म।
जैसे मेडिटेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मेडिटेशन के साथ ही एक्सरसाइज भी ज़रूरी है।
जी। जी जी।
मतलब लाइफ में हमें हर चीज़ का बैलेंस रखना बहुत ज़रूरी है। कई लोग ऐसा होता है कि सिर्फ एक्सरसाइज ही एक्सरसाइज करते हैं, बोलते हैं हमारा तो इसी में स्ट्रेस रिलीज हो जाता है, लेकिन मेडिटेशन का जो इम्पोर्टेंस है,
जी जी। एक्सरसाइज के साथ मेडिटेशन भी चाहिए।
दोनों बहुत ज़रूरी है।
जी, तन और मन दोनों को स्वस्थ रखना है।
तन मन दोनों का व्यायाम ज़रूरी है।
जी जी।
पहले 20 साल पहले तन का व्यायाम इतना ज़रूरी नहीं था, क्योंकि महिलाएं घर का काम करती थीं तो अपने आप ही उनका व्यायाम हो जाता था।
हम्म। नहीं था। काम करती थी। हम्म।
लेकिन आज इस समय तन का व्यायाम बहुत ज़रूरी है और मन का व्यायाम तो ज़रूरी है जो कि मेडिटेशन करता है, लेकिन तन का व्यायाम भी ज़रूरी है क्योंकि उससे हार्मोन लेवल बैलेंस होते हैं, तो बहुत सारी बीमारियां अपने आप ही कंट्रोल हो जाती हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जैसे पीसीओएस जो होता है वो भी कंट्रोल हो जाता है, और फाइब्रॉइड वगैरह इसमें भी देखा गया है बहुत ज़्यादा तो असर नहीं होता है, लेकिन हेल्दी लाइफस्टाइल का हमारे डिसमेनोरिया में और इन सब चीज़ों में फ़र्क ज़रूर पड़ता है।
हम्म। जी। आ, जैसे बताया आपने पिछले एपिसोड में कि मेडिटेशन का भी विशेष रोल रहता है, तो हमारे दर्शकों को आप बताएंगे मेडिटेशन के बारे में थोड़ा।
मेडिटेशन का तो असर होता ही है, क्योंकि एक महिला जो होती है
जी। हम्म हम्म।
और उसको घर का तो काम देखना ही पड़ता है, और आजकल वर्किंग लेडीज़ भी हो गई हैं, तो घर का भी देखते हैं बाहर का भी देखते हैं, तो इतना ज़्यादा वर्कलोड हो गया है, तो महिलाओं को वैसे ही ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है।
जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो कुछ समय हर, चाहे वो युवा हो, चाहे मिडिल एज का हो, चाहे मेनोपॉज एज का हो, उसको मेडिटेशन के लिए समय ज़रूर निकालना चाहिए, क्योंकि उससे स्ट्रेस कम होता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो उसकी विधि क्या है? विधि के लिए हमें हम सोल कॉन्शियस रहें, अपने आप को जानें कि मैं कौन।
हम्म।
जब मैं कौन अपने आप को जानती हूँ तो अपने आप ही शांति के वाइब्रेशन रिलीज होने लगते हैं, रिलैक्स हो जाते हैं और स्ट्रेस अपने आप ही कम हो जाता है।
आपने जैसे ही कहा कि मैं कौन, उतने में ही बहुत ही शांति का अनुभव हुआ। बहुत ही अच्छा आज आपने मेंसेस समस्याओं से संबंधित जानकारी दी हमारी महिलाओं को विशेष रूप से। बहुत बहुत धन्यवाद Dr. Pushpa Pandey जी, आपका नमस्कार।
नमस्कार, ओम शांति।
मैं समझती हूँ कि आपको इस एपिसोड में बहुत कुछ जानने को भी मिला, समझने को भी मिला, सीखने को भी मिला और हम उम्मीद करते हैं कि आप इस एपिसोड को सिर्फ सुनेंगे ही नहीं, इसको आप अपने जीवन में लाएंगे भी और अपनी समस्याओं का निदान भी करेंगे। और हम फिर मिलेंगे इस स्वस्थ परिचर्चा में एक नए विषय के साथ। ओम शांति।
ओम शांति।